अगर आप ट्रेविलिंग पसंद करते हैं और पूरी दुनिया घूमना चाहते हैं तो हमारे चैनल मनमोजे ट्रेविलर को अवसी सब्सक्राइब करें और नोटिपिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबायें एक ऐसी सक्सियत जिनको पूरा यूपी जानता है और पूरा यूपी नहीं पूरा भारत जानता है क्योंकि पूरे भारत से लोग ब्यच्चू में दिखाने आते हैं और यह हैं डाक्टर विबेक सर्मा जो ब्यच्चू के डाक्टर है अलाकि इस समय ब्यच्चू में नहीं है ब्याच्चू से रेटार हो चुके हैं अभी इनकी खुद की डिस्पेंसरी है तो लोग यहाँ पर दिखाने आते हैं तो चलिए उनसे चलके मिलाते हैं आपको और उनके बारे में कुछ बताते हैं कि एक बात आप लोगों को पता होना चाहिए कि इनको ब्याच्चू का भगवान कहा जाता है और सबसे बड़ी बात इनकी खासेती है कि भीड बहुत होती है आप और इटावा यूपी इस्ट यूपी वेस्ट चारो तरफ से लोग आते हैं और काफी दूर-दूर से लोग आत है यह मेरे सामने जो भीड देख रहा है वो सब डाक्टर बिवेक सर्मा जी से ही मिलने आया है और दिखाने आया है तो इनका नंबर लग चुका है और जितने लोगों का नंबर लगता है जिनको बुलाते हैं उनको देखते हैं बूरे मरीज को देखने के बाद ही वह घर जाएंगे कलिए अगर आपको डाक्टर बिवेक सर्मा जी केहां दिखाना है तो आपको बार-बार मोबाईल नंबर रीडाल करना पड़ेगा जो मैंने दिया हुआ है तो वो मोबाईल नंबर कांटक्त नंबर आपको बार बार रे डाल करना पड़ेगा जैसे मोबाईल ब्यस्त है बोलता है वैसे कार्ट के दुबारा लगाएं यह प्रक्रिया बार-बार करते रहेंगे तो एक बार आपका नंबर जरूर लग जाएगा हो सकता है एक दीन या दो दीन में लगे और अगर दो तीन मोबाइल से आप ट्राई करेंगे तो हो सकता है एक ही दीन में लग जाए तो बार-बार ट्राई करते रहेंगे तो जरूर लगेगा और जैसे ही लग जाएगा एक हफ्ते बाद आपको बुला लिया और इसी नंबर से लगेगा क्योंकि जादे मरीजों को देखते नहीं है और एक ही फोन नंबर है तो इसलिए और लगाने वाले काफी लोग है इसलिए आपको बार-बार टाई करते रहना पड़ेगा कि अजय को कि अजय को कि अजय को कि कि डाक्टर बिबेक सर्मा बहुत ही नेक और पॉलाइट बैकते हैं जिसका पता उनके पास आने वाले मरीजों से लगता है क्योंकि जितना भीड इनके पास हुआ करता था जब यह अच्चू में हुआ करते थे उतना कहीं भी नहीं होता तो आप समझ सकते हैं कि यह कितने बजब की काम करती है इसी लिए यहां पर इतनी भीड रहती है कि अब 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 हम आस्पीटल से निकल रहा हैं वीवेक सर्मा के और दवा ले चुके हैं और आप वापस जा रहा हैं तो अगर आप आना चाहते हैं तो आपको पहले फोन नंबर मिलाना पड़ेगा जो मैं आपको वीडियो के लास्ट में दे दूंगा इनका हेल्प लाइन नंब कर आएगा एक अप्ते बात